कि वेलकम बैक तो अनुदर वीडियो सो गई आज के इस वीडियो के अंदर हम फोटोशॉप के अंदर ब्लू और सायन टाइप का कलर गेट करेंगे आइधिंग आपने इसको इंस्टेग्राम पे देखा ही होगा मतलब इस टाइप का कलर गेडिंग को तो आज हम अपने इसको इसको आप थोड़ा सा ध्यान से देखना नहीं तो यह थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड है आपको समझ नहीं आ सकता तो यहां लेयर स्लेक्ट करना और चैनल बॉक्स पर जाना अगर आपका चैनल बॉक्स ओपन नहीं है तो यहां विंडो पर क्लिक करना यहां से चैनल वाले ऑप्शन पर क्लिक कर लेना तो यहां सबसे पहले आपको यह जो यह वाला चैनल देख र करेंगे और keyboard से Ctrl A प्रेस करेंगे मतलब All selection के लिए और copy करेंगे keyboard से Ctrl C प्रेस करेंगे और Ctrl D प्रेस करेंगे डिसलेक करने के लिए और आपको B वाले layer पर क्लिक करना और यहां Ctrl B पेस्ट कर देना मतलब जो layer आपने copy किया था उसको paste कर देना और आपको दुबारा keyboard से control D press करना होगा मतलब जो selection enable हो किया उसको D press करके dislike कर दो तो यह control D press करके मैं इसको dislike कर देता हूँ अब आपको क्या करना है आपको इस left बाले option पे click करना है मतलब यह वाला जो channel है इस पे click करके आपको अपना सारे layer enable करना है तो यह देखो आपका जो color है वो change हो चुका है मतलब जो leaf का color होता है वो change हो के blue पे shift हो गया है तो अब आपको simply layer panel पे जाना है और यह वाला layer select कर लेना है कोई भी layer select कर सकते हो इससे कुछ नहीं जाता है तो अब आपको जाना image में यहां से mode में दुबारा जाना है और यहां से RGB पे दुबारा shift हो जाना है और यहां आपको दुबारा option पूछेगा do not flatten or flatten तो आपको do not flatten पे click करना है तो अब आप चाहे तो कुछ adjustment कर सकते हो अपने image पे जैसे यहां adjustment layer panel पे आएंगे यहां से हम level पहले select करेंगे और यहां थोड़ा सा level add करेंगे अपने image पे तो यहां मैं थोड़ा सा dark add करता हूँ और यहां से थोड़ा सा highlight add करता हूँ अपने image पे और अब हम दुबारा जाएंगे यहां पे और यहां से brightness and contrast पे click करेंगे और यहां से अपने image में थोड़ा सा contrast add करेंगे और यहां brightness को थोड़ा सा कम करेंगे और अब हम इसमें एक फेट सा लूप देंगे तो यहां दुबारा जाएंगे और यहां से कर्ष पे क्लिक करेंगे और यहां तो पॉइंटर एड़ करेंगे यहां एक पॉइंटर और यहां एक पॉइंटर और नीचे वाला जो सेड़ वाला पाट है इसको थोड़ा सा उपर क के तरफ लेके जाएंगे तो हमारा image फेड हो जाएगा तो आप इस टाइप से अपने image को color rate कर सकते हो यह जो blue और cyan वाला type का color rate है तो आप चाहे तो अपने images पे try कर सकते हो मैंने इसका एक action create करके रखा है तो मैं link नीचे description में दे दूंगा तो आप जाके वहाँ से download करके आपको कुछ नहीं करना होगा आपको simply action को system में install करना होगा और play करके अपने color rating को apply करना होगा तो मिलते है next video में I hope यह video आपको पसंद आया होगा पसंद आया तो like करो और channel को subscribe करो और वीडियो थोड़ा सा लेट है क्योंकि मेरा जो माइक था वो बिगड़ गया मतलब तूड़ गया यार क्या कर सकता है तो मैं अभी नया माइक नहीं effort कर सकता हूँ तो मैं यह फोन से recording कर रहा हूँ तो मिलते है next video में अभी के लिए bye कर वा, जब अगया की थाया करा मतलब है... अब雍। झाल झाल